मीठा खाना तो सबको ही बहुत पसंद है पर लॉक्डाउन की वज़े से हम कहीं भार नहीं जा सकते तो क्यों ना घर पर ही बनाएं एक स्वाधिश्ट और मज़ेदार रेसिपी स्वागत है आप सबका SG Food World में आज हम बनाएंगे बेसन की बर्फी सबसे पहले इसके लिए आपको चाहिए 200 ग्राम बेसन जिसको हम चलनी की मदद से चान लेंगे अगर आप ग्राम की मेजरमेंट नहीं कर सकते तो यहाँ पर आप एक कटोरी बेसन ले सकते हैं बाकी चीजों की भी मेजरमेंट उसी क्वांटिटी में करें जिस कटोरी में आपने बेसन लिया है और घी मैंने लिया है 100 ग्राम जो कटोरी की मेजरमेंट ली थी उसकी आदी अब बेसन को अच्छी तरह भूण लेंगे पांच मेट के लिया हाई फ्लेम पे और उसके बाद मीडियम कर देंगे बेसन और गी को अच्छी तरह मिलाएंगे और पहले आप देखेंगे ये थोड़ा सॉलिड हो जाएगा भूंते भूंते आप देखेंगे कि इसमें गीला पन आ रहा है और ये लिक्विड फॉर्म में कनवर्ट हो रहा है हमें कंटेने उसलिए कर्ची की मदद से इसको हिलाते रहना है ताकी बेसन जले ना भूंते हुए साइड में हम इसकी चाष्णी भी त्यार कर लेते हैं इसके लिए हमें चाहिए 150 ग्राम चीनी और 50 ग्राम पानी और अगर आप कटोरी का मेजरमेंट ले रहे हैं तो तीन चत्थाई कटोरी चीनी और एक चत्थाई कटोरी पानी अब इसकी एक ताकी चाष्णी बनाएंगे साथ में बेसन भी भूंते रहेंगे अगर आप दोनों चीजे एक साथ करने में कमफर्टेबल नहीं है तो आप पहले चाष्णी भी त्यार कर सकते हैं अब इस में पोर चुके हैं हमें से बुहते हुए अब पांच मिनिट में हमारी बर्फी बनने वाली है चाष्णी हमारी रेडी है बेसन की बर्फी का स्वाद बढ़ाने के लिए और इस रेसेपी को मज़ेदार बढ़ाने के लिए हमें यहां पे लेना है 100 ग्राम खोया बेसन भी अच्छी तरह बुन गया है और आप देख सकते हैं कि कलर चेंज हो गया है थोड़ा सा लाइफ ब्राउन हो गया है तो अब इसमें हम खोया आड़ कर देंगे खोया अच्छी तरह मिक्स हो जाने पर इसमें चाश्णी का घोल मिक्स कर देंगे चाश्णी का सिरफ थोड़ा आड़ करेंगे पहले और फिर एक स्पून की मज़द से इसे टेस्ट कर लेंगे जिसे कम मीठा पसंद है वो कम चाश्णी डाल सकता है अब एक प्लेट लें जिस पे घी अच्छी तरह मल लें ताकि जो हम मिक्स्चर डालेंगे और कटिंग करेंगे तो अच्छी तरह निकल जाए अब मिक्स्चर डालेंगे इस प्लेट में और अच्छी तरह स्प्रेट कर देंगे इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए आप इसमें ड्राइफ रूट्स भी डाल सकते हैं मैंने नहीं डाले मुझे नहीं पसंद है और थोड़ी देर इसको सेट होने के लिए रख दे फिर इसकी काटिंग कर ले ट्राइ करें इस रेसिपी को और बताएं कमेंट बॉक्स में कैसी लगी आपको ये रेसिपी मिलेंगे नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर गुडबाई और डोंट फोगेट तो लाइक शेर एंड सब्सक्राइब